Hello guys, welcome to this video. और मेरा नाम है AmanTrivedi और अभी अभी जो मैं आपके सामने ये वीडियो लेकर आ रहा हूँ इसका रीज़न है आपका SSC का रिसेंट नोटिस, यानी कि SSC ने बहुत ही जल्दी अभी अभी एक नया नोटिस पब्लिश किया है जिसमें उन्होंने कहा है कि जो SSC के एग्जाम्स जो कि आपके अगस्त मंथ से स्टार्ट होने थे वो पोस्टपोन होने जा रहे हैं। तो कौन सा एग्जाम कब होगा, कब होगा, किस, इसके बारे में पूरा डिटेल इस वीडियो में होगा, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो शुरू करते हैं आज की बात जिसमें हम बताने वाले हैं SSC के नई नोटिस के बारे में और फर्दर क्या प्लान है SSC का एग्जाम से रिलेटेड। तो देखिए आपको मैं बताता हूं आपकी क्या नोटिस आई है। नोटिस है आपकी, in the view of prevailing pandemic COVID nineteen pandemic situation, the staff selection commission has decided to reschedule its pending examinations. The revised tentative schedules for the examinations will be as per the details given below. यानी कि जो एग्जाम्स जैसा कि मैंने बताया अगस्त से स्टार्ट होने वाले थे वो आपके आगे फर्दर पोस्टपोन हो गए हैं, डिले हो गए हैं। तो जो आपका CHSL का एग्जाम था टीयर वन का वो आपका अक्टूबर मंथ में होगा, यानी बारह दस दो हज़ार बीस से लेकर सोलह दस दो हज़ार बीस। उसके अलावा उन्नीस दस दो हज़ार बीस से इक्कीस दस दो हज़ार बीस तक होगा। ये आपका CHSL के एग्जाम की डेट्स हैं और छब्बीस दस दो हज़ार बीस ये डेट्स इन्होंने CHSL की अभी दी हैं टेंटेटिव, ठीक है। इसके अलावा जैसे कि इन्होंने कहा है टेंटेटिव, टेंटेटिव मतलब होता है अभी भी फिक्स्ड नहीं है क्योंकि कोरोना की सिचुएशन आगे क्या होने वाली है किसी को नहीं पता है, तो अभी तक ये टेंटेटिव शेड्यूल है। इसके अलावा जो आपके जूनियर इंजीनियर का एग्जाम है, जैसे सिविल, आ, सिविल का है, मैकेनिकल, आपका इलेक्ट्रिकल, इनके जो भी एग्जाम्स होते हैं इनका एग्जाम्स आपका सत्ताईस दस यानी सत्ताईस अक्टूबर 2020 से 30 अक्टूबर 2020 तक होगा। इसके अलावा CGL 2019 का जो टीयर टू है, यानी CGL का जो टीयर टू है वो <clears throat> आपका दो नवंबर से पांच नवंबर तक होगा, यानी जो अक्टूबर में होना था वो अब पांच नवंबर को होगा। इसके अलावा examination of selection phase four, selection post phase eight का जो एग्जाम है वो छह ग्यारह दो हज़ार बीस, नौ ग्यारह दो हज़ार बीस और दस ग्यारह दो हज़ार बीस यानी कि नवंबर में इन्होंने शेड्यूल किया है। इसके अलावा स्टेनोग्राफर का जो एग्जाम है वो इन्होंने दिया है, स्टेनोग्राफर सी एंड डी का जो एग्जाम है वो होगा सोलह नवंबर से लेकर अठारह नवंबर तक, यानी नवंबर में आपके स्टेनोग्राफर के एग्जाम की डेट्स इन्होंने दी हुई हैं, ठीक है। इसके अलावा जो आपका अगला शेड्यूल है वो है जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर का, तो ये इन्होंने दिया है नाइनटीन नवंबर 2020, यानी कि जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर का जो पेपर वन है वो उन्नीस नवंबर को होगा। इसके अलावा CPO जिसका अभी अभी हाल में ही नोटिस आई थी, जिसका फॉर्म अभी अभी भरे गए हैं, इसका एग्जाम इन्होंने पोस्टपोन कर दिया है और ये तेईस नवंबर से छब्बीस नवंबर तक इन्होंने डिले कर दिया है, तब होगा। इसके अलावा constable executive in Delhi police examination twenty twenty का है, ये सत्ताईस ग्यारह दो हज़ार बीस, तीस ग्यारह दो हज़ार बीस, एक बारह दो हज़ार बीस से तीन बारह दो हज़ार बीस, इसके अलावा सात बारह दो हज़ार बीस से ग्यारह बारह दो हज़ार बीस और चौदह बारह दो हज़ार बीस को होगा। इसके बाद भी उन्होंने लिखा है हुआ है कि the above schedule is subject to the prevailing conditions and the government guidelines issued from time to time regarding handling of COVID nineteen pandemic.
Candidates are advised to visit the website of commission at regular intervals for further updates. तो इसमें इन्होंने पूरी बात बताई है कि आपके जो एग्जाम्स हैं वो कब कब होने वाले हैं। आप इन डेट्स को नोट कर लीजिए। <clears throat> अभी भी ये टेंटेटिव डेट है, जो भी आगे कोरोना की यानी कोविड की जो भी सिचुएशन होगी उसी के आधार पे आगे की स्ट्रेटजी होगी, आगे के एग्जाम्स आपके कंडक्ट किए जाएंगे। और ये देखिए यहाँ पर आप बिल्कुल हमें बुरा लगेगा, हमें निराशा होगी यहाँ पर, लेकिन फिर भी एक यहाँ पे थोड़ा सा ये ऑब्वियस बात हो जाती है, चूंकि जब दुनिया में कोई देश में कोई एग्जाम हो ही नहीं रहा, कोई भी एग्जाम नहीं कंडक्ट कराए जा रहे हैं SSC के द्वारा, इसका मतलब है कि ये एग्जाम्स भी, हमारे एग्जाम्स भी होना, हम कोई अलग तो है नहीं, we are not different from other, जैसे बाकियों के एग्जाम होंगे वैसे ही हमारे एग्जाम होंगे। तो जब कोई एग्जाम नहीं हो पा रहा है तो हमारा एग्जाम भी ऑब्वियस सी बात है डिले होगा ही होगा, ठीक है। <clears throat> तो ये डेट्स को आप नोट कर लीजिएगा, ये टेंटेटिव है, आगे जो भी कोविड की सिचुएशन होगी उसके आधार पर एग्जाम होगा। बस ये मनाइए कि जल्दी से जल्दी कोरोना जाए और हमारे एग्जाम्स और हमारी लाइफ दोबारा ट्रैक पर आए, क्योंकि जब लाइफ ही ट्रैक पर नहीं है तो एग्जाम्स कहाँ से होंगे, ठीक है। तो ये तो आज की पूरी बात थी। इसके अलावा <clears throat> मैं, मैंने अभी हाल में एक वीडियो बनाया था जो आप लोगों को काफ़ी पसंद आया, स्ट्रैटेजी का। आगे भी मैं वीडियोस लाता रहूँगा चैनल पर। कुछ पर्सनल इश्यूज थे जिस वजह से मैं आपके वीडियो नहीं आए चैनल पर, जो लोग मुझसे जुड़े हुए हैं उन्हें पता होगा, ठीक है। तो जल्द जैसे ही मैं पूरी तरीके से रिकवर होता हूँ उसके बाद मैं आपकी क्लासेस को, अपने वीडियोस को दोबारा से रिज्यूम करेंगे यहीं पर और इसे कंटिन्यू रखेंगे, ठीक है। सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आए और इन्फॉर्मेशन को आपने कलेक्ट किया। ये इन्फॉर्मेशन आपको S S C dot N I C dot in की वेबसाइट पर भी मिल जाएगी। Thank you so much for watching this video. Have a great day, take care, bye bye.